हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा इस न्यू ब्लॉग में। तो आज के ब्लॉग में हम बात करेंगे कि तालाब में जब ammonia बढ़ जाता है या फिर आप टैंक में जब फ़िश कल्चर कर रहे हो, किसी भी मछली का पालन कर रहे हो, तो कई बार आपके तालाब में या फिर टैंक में ammonia बढ़ जाता है या फिर अदर कोई प्रॉब्लम आती है। तो कैसे पहचानें कि ammonia बढ़ गया है, क्या शुरू के सिम्टम्स होते हैं, मछली आपको कौन से सिम्टम्स द्वारा बताएगी कि आपके टैंक में या तालाब में ammonia बढ़ गया है। तो देखिए हमारे ये pond है जिसमें हमने मछली छोड़ रखी है, बेकरी का पेंगेसियस जिसे कहते हैं, जासर कहते हैं, उसका हमने लगभग 4000 सीड इसमें छोड़ रखा है। 3000 स्क्वायर फीट का एरिया है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हमें 1000 बच्चे छोड़ने चाहिए, पर हमारे पास अदर कोई pond अवेलेबल नहीं है, बस यही एक pond अवेलेबल है। तो और सारे हमारे टैंक भी हमने हटा दिए हैं क्योंकि वो दूसरे के pond ज़मीन में थे और जिसके भी हमने बताया भी था पिछले वीडियोज़ में आपको। तो इसलिए हमें मजबूरी में इस pond में ही अपने सारे बच्चों को छोड़ना पड़ा और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 1000 बच्चे छोड़ने चाहिए, पर हमने इसमें 4000 बच्चे छोड़ दिए हैं। और इसमें अभी दो दिन पहले इसमें ऑक्सीजन की भी दिक्कत आई और इसमें ammonia की भी प्रॉब्लम आई। तो सिम्टम्स क्या थे? शुरू में मछलियों ने दाना कम किया, पहले दिन दाना थोड़ा सा कम कर दिया, खा रही थी मगर थोड़ा सा कम खा रही थी। उसके अगले दिन एकदम दाना हाफ कर दिया मछलियों ने। इसका मतलब इस टैंक में या pond में कुछ प्रॉब्लम है। तो हमने इसके ammonia टेस्ट किया, ऑक्सीजन टेस्ट किया, सारे इसके जितने भी पैरामीटर्स होते हैं सब हमने इसके चेक किए, तो ये पता चला कि इसमें ammonia बढ़ गया है। और हमने जब पानी इसमें चालू किया तो पता चला कि सारी मछलियाँ, अभी देखिए यहाँ पे पानी गिर रहा है, सारी मछलियाँ यहाँ पे इकट्ठी हो गई थी। इसका मतलब ऑक्सीजन की इसमें कमी थी। तो फिर हमने इसमें जैसे तो ammonia को कंट्रोल करने के लिए बहुत सी दवाइयाँ भी आते हैं या फिर देसी तरीके भी हैं, उससे भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। पर यदि आपके पास कोई ऑप्शन ना हो तो आप गुड़ से भी ammonia को कंट्रोल कर सकते हैं, दवाइयों से भी कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास अभी अवेलेबल था एक तरीका, क्योंकि हमें जल्दी से जल्दी मछलियों को निकालना है, हमारे पास समय कम है। अब आने वाले दो से तीन महीने के अंदर हमें मछलियों को हार्वेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद ठंडी आ जाएगी और मछलियाँ ग्रोथ नहीं लेंगी, ग्रोथ भी नहीं लेंगी और मरने भी लगेंगी अगर ज़्यादा ठंडी पड़ेगी तो। तो हमने क्या तरीका लगाया है आपको दिखाते हैं। ये दूसरा बड़ा वाला pond है जिसमें पानी की थोड़ी दिक्कत हो रही है, इसमें पानी भर नहीं पा रहे हैं हम लोग क्योंकि पानी इसमें ज़्यादा सूख रहा है। तो इसमें अभी हम तरीका लगाएंगे, ये जो नीचे वह हमने छोड़ा हुआ है यहाँ पर भी हम tarpolin लगाएंगे ताकि पानी ये कम सोखे। तो हमने तरीका ये लगाया कि हमने ये pipe आप देख रहे होंगे, ये pipe एक यहाँ पे आया हुआ है, यहाँ से लेकर ये इस pond में हमने pipe एक pipe लगा दिया यहाँ पे, जिससे कि कंटिन्यूअस पानी इस वाले pond में चलता रहेगा। जो फ्रेश वाटर होगा हम इसमें इन करते रहेंगे और यहाँ से जो वाटर है वो आउट होता रहेगा।
इसमें जाता रहेगा पानी, भरता रहेगा अपना, और इसमें कंटिन्यूअस पानी चलता रहेगा फ्रेश वाटर, जिससे कि ammonia की दिक्कत नहीं आएगी और हमारे do dissolve oxygen की भी दिक्कत नहीं आएगी। मगर इसमें ऐसा सब कोई नहीं कर सकता है, क्योंकि हमारा भी अवेलेबल है ये दूसरा वाला pond और ये छोटा एरिया है तो हम कर सकते हैं। हालांकि सब किसी के पास व्यवस्था अवेलेबल नहीं होती है, तो आप दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सी दवाइयाँ आती हैं, एमोफिक्स करके भी एक आता है, उससे ammonia कंट्रोल हो जाएगा। या फिर अगर आप जब सीड स्टॉक करते हैं या कुछ दिनों बाद या फिर महीने दो महीने बाद अगर ऐसी समस्या आती है तो आप उसमें प्रोबायोटिक डाल के, गुड़ डाल के, इन सब चीज़ों के द्वारा भी ammonia को कंट्रोल कर सकते हैं। मगर उसमें समय जाता है, मछलियाँ कुछ दिन स्ट्रेस में रहती हैं, दाना कम खाएंगी और समय बर्बाद होगा। और हमारे पास इस समय समय बहुत कम है, तो हमने तत्काल यही उपाय लगाया कि वहाँ पे pipe लगा दिया है, जिससे कि पानी कंटिन्यूअस निकलता रहेगा और हम पानी इन करते रहेंगे और मछलियाँ दाना अच्छी तरह से खाएंगी और जल्दी ग्रोथ लेंगी। तो दो से तीन महीने बाद जब इसकी हार्वेस्टिंग होगी तभी हम आपको दिखाएंगे क्या साइज़ इन्होंने गेन किया है। हालांकि pond में हमने पहली बार मछली डाली है, अभी तक हम टैंक में ही कल्चर करते हुए आ रहे थे। Pond में हमने पहली बार मछली डाला है और हम धीरे धीरे इसमें देख रहे हैं कि क्या क्या समस्या आ रही हैं और उस समस्याओं का हम कैसे निदान कर सकते हैं, क्योंकि हमने एक बड़ा pond भी तैयार कराना है और वहाँ पे टैंक भी लगेंगे कई सारे, तो हम उसका भी वीडियो आपको दिखाएंगे। तो हमारे चैनल पे बने रहिएगा। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, यही बताना था कि ऐसी समस्या हो तो आप क्या क्या कर सकते हैं। यदि आपकी कोई क्वेरी हो fish farming को लेके तो आप कमेंट में बता सकते हैं, हम उसका आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।